सल्मान खान को लेकर पिछले 3-4 दनों से बहुत जादा ट्रोलिंग हो रही है मैंने कहा था कि ट्रोलिंग होगी ही होगी अगर कुछ चीज़े उपर नीचे सामने आई तो याद होगा आपको एक ट्रेड आर्टिकल ने ये कहा कि सल्मान खान की फिल्म राधे का कलेक्शन OTT का सिर्फ 15 करोड हुआ है और जैसे ही ये बार ट्रोलर और हेटर्स को पता चली वो सल्मान खान को लगाता ट्रोल कर रहे है बहुत बुरी तरह से ट्रोल कर रहे है और वेलकम का एक सीन है याद है वेलकम फिल्म अक्षर कुमार की और उसमें अपने है na ना-णा पाटिकल साहब है और रिष्टे के लिए कोई नाना पाटे करके साथ मतलब सामने आता है और बोट पर नाना का एक वकील है वो किस तरह से कुछ बोलता है तो सब पूरा है ना प्राबलम हो जाता है मतलब लड़की देखें के जो आते है वो लोग किसक जाते है तो उस सीन को किस तरह से चोल करक है परड़ी जैसा कि सल्मान खान ऐसा हवे में बहुत दिखाते कि बहुत बड़े अक्टर है उनके फैंट बहुत तारीफ करते हैं लिए सल्मान खान की लाइफटाइम केलेक्शन रादे का सिर्फ पंदा करोड है तो इस तरह से कई सरे और लोग है जो बहुत ट्रोल कर रहे हैं और मेरे को साफ कहना उन सभी लोगों को जो ट्रोल कर रहे हैं सल्मान खान की फर्म रादे का असली पोटेंशियल 230 से 250 करोड है अगर ये नॉर्मल से सेंरियों में देटर में आती तो यह मैंने बात अब कहिए कई बार subscribe तो कोई बहुत बहुत कोई बाद कोई बहुत बार टोप है कोई बहुत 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 कोई तो को बढ़ांता इन ती में लेकिन güne की नौलेज रखता हूं उनके बारे में जानता हूं लेकिन मैंने आपको एक और न्यूस बताया थी जहां पे बॉलिवुड के तीन बड़े ट्रेड अनलिस्ट जिन में से कुमल नहाटा बें वॉल्ड है इन सब ने साफ कहा है कि राधे अगर सोलो ईद पर आती थेटर में न 175 करोड के ऊपर कमाती ठीक है और 200 करोड तक भी जा सकती है तो यह फिल्म का एक्चुल अर्निंग 200 करोड तो है यह आप मानके चलो टेड अनलिस्ट के हिसाब से मैं तो खुद कहा रहा हूं कि 230-250 करोड तो जब यह बात सामने है तो वह फिल्म का अगर 15 करोड बताया जा र अबर बात कही है तो यह तो भाई वही बात है कि आप जितना इस पर बोलोगे उतना ठोल होगा उतनी बात आगे बढ़ेंगी आपको क्या खुद लगता है सलमान खान की फिल्म वह भी लाइफ टाइम में जो बंदे की फिल्म पहले देन टाइगर जिन्दा है ने 34 करोड के आस पास कुछ कर शी आता उसकी फिल्म 15 क्रोड का लाइफ टेम कर सकती है क्या उसकी फिल्म भी देखो उठाके या एवेज फिल्म देखो 180 से 200 क्रोड का करेक्शन करती तो वह अक्टर की फिल्म जो राद है जबकि उनसे कई सारी पिछली कूछ फिल्म से काफी अच्छी है वो फिल्म किस हाल में पंद्रा करोड का लाइफ टेम करेगी तो लॉजिकली भी सोचो दोस्तों कि बिना मतलब का ट्रोल आप ना करें क्योंकि सल्मान खान पंद्रा करोड तो छुटे मुटे आड़े में कमाता है उससे जादा तो यार यह थोड़ा सा जादा हो गया मुझे लगता है कि ट्रोलिंग की कुछ लिमिट होने चाहिए लौजीकल ओनी चाहिए और इसे ट्रोलर करें तो लौजीकल करो नहीं किलेक्शन खभी नवीवर्शिप साफ बताएं कभी तो बड़े दुखी मन से यह कहना चाहता हूँ कि कभी क्लियर हो गई नहीं कि राधे का actual potential कितना था राधे ने actually कितना कमाया पारिसी ने कितना नुकसान किया इस फिल्म को मैंने अपने तरह से सब बताया है लेकिन बस वही बात है कि भी 15 क्रोड तो नहीं है बहुस मेरे दुख होता है क्या करें बड़ लोग यही ट्रोल करें और शायद मैं चाहके भी कुछ नहीं कर सकता हूँ बहुस साथ लोग चाहके भी कुछ नहीं कर सकते है करने दो ट्रोल करने तो मैं इही कहूंगा टाइगर थी का वेट करते और जब फिल्म पहले दिन चालीस या पचास कोड़ के उपर कमाएगी ना टाइगर थी तो सबकी बोलती बंदो जाएगी